कुछ वक्त पहले एक चीज़ लिखी थी मैंने यूट्यूब पर, हर व्यक्ति की खुद सा बनना है की शुरुआत उससा बनना है से होती है, ऐसा मुझे लगा और मैंने ये विचार जो है शेयर किया। तो कुछ लोगों को समझ नहीं आया कि ये मैं क्या कहना चाहता हूँ। ये विचार बहुत पुराना है, उसको फ्रेम मैंने अभी किया था। फ्रेम इन the sense एक शब्दों में फ्रेम हो जाती है ना, कुछ चीज़ बन पड़ती है, आप बोल देते हो किसी को, कोट बन जाता है, शेर बन पड़ता है, उस तरह से। वरना थॉट तो ये हमेशा से था मेरे मन में। तो आज इसी को हम एक्सप्लोर करने जा रहे हैं कि, और इसमें जो जो एग्जाम्पल्स मैं डिस्कस करूँगा वो पहला यही है जो मैं हमेशा से बात करता भी आया हूँ उस बारे में, कि जब हम कव्वाली गाते हैं तो हम देखते हैं बड़ा ज़ोर ज़ोर से चीखना चिल्लाना होता है, या जब हम शास्त्रीय संगीत गाते हैं, ख्याल गायकी करते हैं, तो आप देखते हैं बड़ा आवाज़ का लगाव, इतना दम आ रहा है उसमें। और जब हम बॉलीवुड की तरफ बढ़ते हैं तो हम अपने आप अपनी आवाज़ को सॉफ्ट कर लेते हैं। तो ये अलग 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 क्या है और क्या हमें रखना चाहिए, कैसे हमें गाना चाहिए, क्योंकि हमारी जो singing style है उस पर मैंने जब बात की थी, जिसमें मैंने बताया था कि आप Arijit Singh साहब को अगर सुन रहे हैं तो आप उसको आप उनको Copy करने लगते हैं, या किसी भी सिंगर को आप सुनते हैं तो आप उन्हें Copy करने लगते हैं और आप उनके जैसे बन जाते हैं। तो उसी टॉपिक पर आज ये है। और एक मैंने हाल ही कुछ समय पहले एक वीडियो दिया था नायकी और गायकी पर। तो ये जो टॉपिक है ये उस उन्हीं दोनों वीडियोस का, उन्हीं दोनों टॉपिक्स का एक्सटेंशन समझ लीजिए कि उसी के आगे की बात है, या उसी बात में मैं कुछ अपना योगदान और दे रहा हूँ, उसी मत को आगे बढ़ा रहा हूँ। ठीक है, तो पूरा वीडियो देखिए और जानिए कि इस वाक्य का क्या मतलब है और ये जो अलग अलग गायकी के स्टाइल्स हैं इनको कैसे हमें समझना है और कैसे इन पर अमल करके अपने आप में बदलाव लाना है।
Suni Main Hari आवन की आवाज। Suni Main Hari आवन की आवाज।
हर एक जॉनर में, हर एक टाइप की गायकी में या हर एक टाइप की संगीत के विधा में कोई ना कोई ऐसा होता है व्यक्ति जो उसका पायनियर होता है, या जिसने उस विधा में इतना काम किया कि वो स्टाइल जो है उस व्यक्ति के नाम से जानी जाती है। जैसे आज अगर कोई आज की तारीख़ में बॉलीवुड में एंट्री करता है और कहता है कि मैं हिंदी गाने गाना चाहता हूँ, हिंदी फिल्म सॉन्ग्स आज की तारीख़ के हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में, तो उसकी इंस्पिरेशन में लिस्ट के जो टॉप फाइव नाम है उनमें Arijit Singh साहब आते हैं, उसमें सोनू निगम साहब आते हैं, उसमें अगर पुराने सिंगर्स जाए जाया जाए तो के के आते हैं, मोहित चौहान जी आते हैं। तो ये वो सिंगर्स हैं जिनको जिनकी एस्पिरेशन लोगों को होती है कि ऐसा बनना है, ये हमें भी पसंद है क्योंकि हमें भी करना है, ये हमें बड़ा अच्छा लग रहा है। तो उससे हम एस्पायर होते हैं उसकी तरफ कि हमें ये अचीव करना है। पहले आप उससे इंस्पायर होते हैं कि यार ये अच्छा लगा मुझे, है ना, मैं करूँगा। अब एस्पिरेशन मतलब उस तरफ आपका काम बढ़ जाता है कि मुझे ये बनना है, है ना। इंस्पिरेशन तो हम जगह जगह से लेते हैं, यहाँ से ली, वहाँ से ली, वहाँ से ली, लेकिन एस्पिरेशन वो चीज़ हो जाती है कि अब उस तरफ हम चलेंगे, हमें वही बनना है। किसी भी फील्ड में यही होता है और संगीत में ही बात करूंगा मैं तो मुख्य तौर पे कि जब हम संगीत सीखते हैं तो सबसे पहला यही होता है कि यार अपने गुरुजी को गाते देखा, ऐसा बनना है। आपने आपने किसी और कलाकार को गाते देखा, ऐसा बनना है, तो उस सा बनना है, उसके जैसा बनना है, ये हमारे मन में पहली चीज़ आती है। लेकिन यही ख़ास बात है सीखने की कि जब आप सीखने लगते हैं, धीरे धीरे सीख जाते हैं, सीख रहे होते हैं, तब आपको समझ आता है कि उस सा अगर मैं बन गया, वो तो ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है, तो लोग मुझे क्यों देखेंगे? ड्यूप्लिकेट को, first copy, second copy, third copy को क्यों क्यों ही सुना जाएगा, Original सुनेंगे ना। जैसे फॉर एग्जांपल मैं देता हूँ हमेशा कि सोनू निगम साहब हैं, उन्होंने मोहम्मद रफ़ी साहब के गाने बहुत गाए और अपनी स्टाइल जो है उन्होंने रफ़ी साहब की स्टाइल जैसी बना ली कि जब भी वो गाते तो रफ़ी साहब ही नज़र आते। इसीलिए शुरू उनके शुरू के दौर में टी सीरीज़ ने उन्हें बहुत काम दिया, क्योंकि टी सीरीज़ कंपनी जो थी उस समय वो ये काम कर रही थी कि कैसेट्स बनाती थी जिसमें रफ़ी साहब के पुराने गानों को नए म्यूज़िक के साथ देने की कोशिश उनकी होती थी, ताकि आज की जनता नए साउंड के साथ नई क्वालिटी में उन्हीं गानों को सुन पाए। तो सोनू निगम साहब वाज the best option, क्योंकि वो रफ़ी साहब के गानों को इतना बखूबी गाते थे जितना शायद और कोई उस ज़माने में नहीं गा रहा होगा, इसीलिए उनको चांस देने लगे। लेकिन फिर धीरे धीरे सोनू निगम साहब को ये रियलाइज़ हुआ, और हुआ ही होगा, कि उनकी अपनी पहचान कहाँ है, अपने अंदर जो रफ़ी साहब उन्होंने बिठा लिए हैं उसमें सोनू निगम कहाँ है, कि कोई उन्हें देखे तो ये कहे कि अरे ये देखो रफ़ी साहब की ट्रू Copy जा रहा है, या फिर ये कहे कि अरे ये तो सोनू निगम साहब है, है ना। यानी आप ऐसा बनो कि आपको देखकर लोग आप सा बनना चाहें, तो उसके लिए आप में एक ओरिजिनलिटी होनी चाहिए, आप में एक यूनिकनेस होनी चाहिए। मैं उसी की बात इस वाक्य में करने की कोशिश कर रहा था कि हर व्यक्ति की खुद सा बनना है कि शुरुआत उस सा बनना है से ही होती है, कि मैं उसके जैसा बनूं। और फिर उसे समझ आता है सीखते सीखते कि नहीं, शास्त्रीय संगीत जब सीखेगा तो समझ आएगा नहीं यार इसमें तो वो यूनिकनेस डेवलप हो रही है मेरे अंदर जो मेरी पहचान बन रही है, है ना। कि आज बट ऑफ कोर्स आज मैं अपनी भी बात करूँ तो मेरे अंदर मेरे पिताजी, मेरे गुरु जितने हैं वो सब नज़र आते हैं, लेकिन क्या मेरे अंदर मेरी अपनी कोई ऐसी यूनिकनेस होगी जो किसी में नहीं है, जिस नाम से मैं जाना जाऊँ कि ये जो बात है ये तो निषाद में है और ये बात है ये पर्टिकुलर इस आदमी में है, यानी अपनी एक ऐसी ख़ास क्वालिटी, ऐसा कोई रंग जो सिर्फ आप ही का हो, है ना। खैर, अब ये तो एक थ्योरेटिकल बस उस कोट को समझाने की बात थी। अब आता हूँ मैं थोड़ा सा प्रैक्टिकल पर, आपको कुछ चीज़ें गाकर भी अभी मैं सुनाऊंगा कि क्या ये ज़रूरी है कि कव्वाली जब हम गाएं तो चीखना या चिल्लाना या ऊंचे स्वर हों, ये कंपलसरी है क्या? या जब हम गज़ल गाएं तो बहुत ज़्यादा क्लासिकल हो, हारमोनियम तबला हो ही हो और रागदारी हो बाकायदा और बहुत सारी अच्छी बारीक बारीक ताने हों, क्या ये ज़रूरी है? या जब हम बॉलीवुड या फिल्मी गाते हैं या हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के गाने गाते हैं तो आवाज़ का हल्कापन, क्या ये ज़रूरी है? इस पर हमारा मुद्दा है, मेन हमारा सवाल ये है, तो क्या ये कंपलसरी है? तो जो शुरू में मैंने बोला कि जो उस जॉनर के उस विधा के, जिसमें जिसने उस विधा में बहुत काम कर लिया होता है, उस काम की क्वालिटीज़ जो है, यानी उस इंसान की क्वालिटीज़ उस, उस काम की क्वालिटीज़ बन जाती हैं। जैसे कि अगर मैं बोलूँ कि कव्वाली का चलन जो शुरू हुआ होगा, मेरे ख्याल से वो उस समय का है जो सूफ़ी गायकी है, उस उसी में से निकल के लोगों ने कव्वालियाँ करना शुरू किया। और कव्वाली का मतलब होता है ईश्वर की इबादत करते हुए आप गा रहे हैं। फिर धीरे धीरे उसमें आप देख रहे हैं थोड़ा सा रोमांस भी आने लगा है ना, मौसीकी में शायरी इस्तेमाल करने लगे, और वो भी शायरी कैसी जिसमें महबूब महबूबा की बात की गई हो, लेकिन वो एक छायावाद था, यानी वो इनडायरेक्टली लिंक ईश्वर से करता था। फिर कव्वालियों में आप देख रहे हैं तो शराब का जिक्र होने लगा फिर, क्योंकि वो भी शायरी, वही पोएट्री जो है उर्दू अदब का इस्तेमाल कर करके लोगों ने कव्वालियाँ गाना शुरू शुरू किया। कव्वाली की जो मशहूर गायक रहे, उन्होंने जिस अंदाज़ की गायकी बनाई, जिस गायकी से उस कव्वाली को प्रसिद्ध किया, तो लोगों को लगने लगा कि कव्वाली तो ऐसे ही गाई जाती है। लोगों ने उनको Copy करना शुरू किया, जिसमें मैं सबसे बड़ा नाम हमेशा से लेता आया हूँ उस्ताद NusratFatehAliKhan Sahab का, कि वो बहुत अच्छे कव्वाल रहे, तो उनको लोगों ने Copy किया कि कव्वाली तो ऐसे होती है, हमें भी कव्वाली ऐसी ही करनी है। जबकि आप देखेंगे तो और भी कव्वाल थे जिनका स्टाइल ऑफ सिंगिंग अलग था। तो हमने क्या किया, हमने उनका singing style अपना के उस जॉनर को ही तय कर दिया कि कव्वाली तो ऐसे ही गाई जाती है। अगर आज मैं उनकी ही गाई हुई, उनकी बनाई हुई कव्वालियों को थोड़ा सा अपनी आवाज़ में, अपने ढंग में सुनाने की कोशिश करूँगा तो लोगों को नहीं पसंद आएगी, है ना। ये एग्जाम्पल मैं हमेशा देता आया हूँ जब हम गज़ल की तरफ बढ़ते हैं। गज़ल का बहुत बड़ा नाम उस्ताद मेहदी हसन खान साहब हैं, और बड़ा नाम उस्ताद ग़ुलाम अली खान साहब है, एक और बड़ा नाम जगजीत सिंह साहब हैं, और बड़ा नाम हरिहरन साहब हैं, एक और बड़ा नाम तलत अजीज़ जी हैं, तलत महमूद जी हैं। तो ये बड़े बड़े नाम हैं गज़ल के। अब अगर मेहदी साहब की स्टाइल को ही फॉलो करते रहते तो मेरे ख्याल से न तो ग़ुलाम अली साहब होते, न जगजीत साहब होते, न हरिहरन साहब होते। ये आप देख रहे हैं कितनी अलग अलग विविधता है इनकी गायकी में, जबकि देखा जाए तो सब एक दूसरे से इंस्पिरेशन ले रहे हैं। अगर आप देखते हैं मेहदी हसन खान साहब की आप गज़लें सुनते हैं तो उसके बाद आप देखते हैं राजकुमार रिजवी जी की गज़लें एकदम हूबहू उनके जैसी होती हैं। या हरिहरन साहब भी, क्योंकि मेहदी साहब को अपना बहुत बड़ा कलाकार मानते हैं, बहुत बड़ा गुरु मानते हैं, तो वो जैसी गाते थे, कोशिश ये भी इनकी भी ये रहती है कि मुझे भी ऐसा करना है, यानी उस सा बनना है। और फिर उन्होंने ये रिसर्च करी, अपने आप पे काम किया कि इसमें खुद कहाँ से लाऊं मैं, खुद सा कैसा बनूं। तो उन्होंने अपना भी कुछ इनपुट दिया उसमें, है ना, थोड़ा सा वेस्टर्न मिलाया, थोड़ा सा कर्नाटक मिलाया, और ये कर करके उन्होंने अपनी singing style बना ली, है ना। तो उस सा बनना है के बाद खुद सा बनना है, सोचना पड़ता है। तो ये ज़रूरी। और मैंने एक वीडियो दिया था जिसमें मैंने समझाया था कि बॉलीवुड सिंगिंग क्या होती है, किसी को अगर बॉलीवुड सीखनी है तो मैंने उसमें यही बताया था। मैंने कहा बॉलीवुड कुछ अलग सी जगह नहीं है, जगह तो हॉलीवुड है, है ना। हमने तो हिंदी फिल्म इंडस्ट्री का नाम बॉलीवुड रख दिया। हमारे जो देश में कई प्रकार की फिल्म इंडस्ट्रीज़ हैं, जिसमें से एक हिंदी है, जिसमें मराठी सिनेमा भी आता है, कन्नड़ भी है, तेलुगु भी है, तमिल भी है। आज की तारीख में तो इस चीज़ से सब वाकिफ़ हैं कि कितने प्रकार के सिनेमा हमारे यहाँ चलते हैं। तो हिंदी फिल्म इंडस्ट्री का कोई एक जॉनर नहीं है कि ऐसे ही गाया जाता है। फिल्मी गानों का वो एक ढंग नहीं है कि वो ऐसे ही गवेंगे, है ना। ढंग होता है रचना का। जैसे मैंने बोला गज़ल गाने का एक तरीक़ा नहीं है कोई। गज़ल का मतलब होता है उर्दू पोएट्री। अब उस गज़ल को आप वेस्टर्नाइज करके गा रहे हैं, क्लासिकल टच में गा रहे हैं, या बहुत ज़्यादा ही हरकत मुर्कियों के साथ गा रहे हैं, है ना। तो वो तय करना होता है। ख़याल गायकी में जो पंच आता है, दम आता है, उसकी एक विधि है। ख़याल गायकी का मतलब आवाज़ का लगाव अगर आप देखें तो हर घराने में भिन्न भिन्न होता है, है ना। पटियाला की गायकी अलग होती है, इंदौर की अलग है, ग्वालियर की अलग है, दिल्ली की अलग है, ये सब जगह की, भिंडी बाज़ार की अलग है, इन सब की गायकी तो अलग अलग है। अब आप बोलो कि नहीं क्लासिकल तो ऐसे ही गाया जाता है, ऐसा नहीं। विधि ज़रूर सेम है कि राग का चलन वही रहेगा। आप के क्या बोलते हैं विस्तार के तरीक़ों में कई बार बोल आलाप होंगे, बोल तान होंगे, आलाप होंगे, आकार की तानें होंगी, स्वर की तानें होंगी, और तानों के भी कितने प्रकार होंगे, क्या होगा, किस सप्तक की गायकी प्रधान होगी, हैं कैसी प्रधान होगी, वो सब बदल जाता है अलग अलग घराने में। यानी विधि लगभग लगभग बदलती रहती है, लेकिन जो मूल है वो नहीं बदलता है, वो है राग और राग का चलन। और ख्याल गायकी अगर कर रहे हैं तो ख्याल कैसे गाए जाते हैं, ध्रुपद कैसे गाया जाता है, वो सब, है ना। तो ये ना देखें कि किसी व्यक्ति ने अगर उस काम को ऐसे किया है तो वो काम ऐसे ही होगा। बस ये मेरा मेन टॉपिक है बताने का। जैसे मैं एग्जांपल करके आपको बताता हूँ अभी। ये जो हल्का हल्का सुरूर है, तेरी नज़र का कसूर है, मुझको पीना सिखा दिया, मुझे तेरा दीवाना बना दिया। ये जो हल्का सुरूर है, तेरी नज़र का कसूर है। अब ये देखा जाए तो उनकी नुसरत साहब की कव्वाली है बड़ी मशहूर। इसको ज़रूरी है क्या मैं उतने ही ऊंचे पिच पे गाऊं, उतना ही चीखना चिल्लाना करूं, उतना ही ज़ोर ज़ोर से गाऊं जितना आ, कई दूसरे कव्वालों ने किया है? तो मुझे नहीं लगता कि ऐसा कंपल्शन है। क्यों? क्योंकि उनकी उस समय की गायकी का कारण कुछ और था। जैसा मैं हमेशा से बोलता हूँ कि तब माइक्रोफोन्स नहीं थे, तो अपनी आवाज़ को आ, सब लोगों तक पहुँचाने के लिए एनहेंस्ड नहीं थी। जैसे थिएटर है, थिएटर में you have to be loud, तो क्यों होना पड़ता है लाउड? Because microphones नहीं है, because expressions loud होने पड़ते हैं क्योंकि ऑडियंस दूर बैठी है। उसी तरह से कव्वालियों में भी ऐसा होता था उस समय, लेकिन जब धीरे धीरे माइक्रोफोन्स आने लगे तो फिर उसको बदलना ठीक था, गायकी को चेंज करना, उतनी ऊंची गायकी ज़रूरी नहीं थी क्योंकि अब ज़रूरी नहीं है, है ना। दम ठीक है, हम माधुर्य बनाए रखिए, उसके शब्द जो हैं या उसका जो भाव है वो कव्वाली का भाव है, है ना। अब इसमें मैं ताने नहीं मारूंगा कि अगर ये जो हल्का पद सरे गरे सरे ग म ग रे स नि सा धा, ये जो हल्का, अब ले भी सकते हैं ताने, ऐसा नहीं। आप देखेंगे तो मेहदी साहब अपनी गज़लों में कोई ताने वाने नहीं लेते हैं, कोई सरगम नहीं बोलते हैं, लेकिन और ना जगजीत साहब बोलते हैं, लेकिन गुलाम अली जी बोलते हैं। तो अब बोलो कि नहीं गज़ल में तो ताने लेना ज़रूरी ही, ऐसा नहीं भाई, वो उनकी स्टाइल है, उन्होंने अपना इनपुट दिया है ना। जैसे नुसरत साहब करते थे तो वो अपनी कव्वालियों में लयकारी करते थे, वो अपनी कव्वालियों में अलग अलग दूसरी गज़लों के शेर पढ़ दिया करते थे, तो वो उनका अंदाज़ था। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं कि कव्वाली वैसे ही गाई जाएगी, है ना, या कोई भी जो पर्टिकुलर जॉनर है वो वैसे ही गाया जाएगा। शास्त्रीय संगीत में ज़रूर है कि भैया एक विधि है, इसको अपनाया जाता है, लेकिन लोग उसमें भी तो एक्सपेरिमेंट करते हैं ना। पहले राग की गायकी होती थी तो कितना ज़्यादा उसमें टाइम लगाते थे, फिर धीरे धीरे टाइम कम करने लगे क्योंकि ऑडियंस जो है वो आ, सुन नहीं रही है, उतना उतना पेशेंस नहीं है लोगों में, तो लोगों ने उसमें परिवर्तन किए। तो fusion is the only option, तो बदलाव तो होता ही है, है ना। तो मेरा ये कहना है कि उसमें अपना खुद सा वाला जो पॉइंट है, जो मैंने बोला ना कि खुद सा बनना है, वो पॉइंट बनाने के लिए कुछ आपको परिवर्तन करने पड़ेंगे कि आप किस तरह से उस गज़ल को गा रहे हैं, किस तरह से उस गाने को गा रहे हैं। आप देखें आजकल की जो गज़लें होती हैं, लोग अकूस्टिक पूरा गीत की तरह बनाते हैं। मैं तो ये बता दूँ, आप ये जो फिल्मी गाने सुनते हैं ये भी कोई गाने नहीं बचे हैं, ये तो सारी की सारी नज़में हैं, जो वो नज़्म जो है वो गीत की तरह गा दी जाती है। जो मनोज मुंतशिर जी लिखते हैं, इरशाद कामिल जी लिखते हैं, स्वानंद किरकिरे जी लिखते हैं, ये बॉलीवुड के बहुत मशहूर राइटर्स हैं। ये लोग नज़में लिखने लग गए, नज़मों का दौर फिर लौट आया है। पहले गीतों का स्ट्रक्चर अलग हुआ करता था। तो कोई भी चीज़ तय नहीं है, उसमें परिवर्तनशील है वो, तो बदला जा सकता है। और खुद सा का क्वालिटी जो है, जिसे हम अंग्रेज़ी में यू एस पी कहते हैं, यूनिक सेलिंग पॉइंट, वो डेवलप कीजिए कि आपके कंटेंट में, आपके काम में एक यू एस पी क्या निकले, और वो तभी निकलेगी जब उत्साह बनना है के बाद खुद सा बनना है, इस पॉइंट पर आप काम करेंगे, है ना। तो जैसे ये कव्वाली मैंने गा के सुनाई, या फिर अगर मैं गज़ल सुनाता हूँ कोई के, होठों से छू लो तुम मेरा गीत अमर कर दो। अब इसको अगर मैं ऐसे गाने लगूं, होठों से छू लो तुम मेरा गीत अमर कर दो, इतना हरकत मुर्की लेके, इतना मोल्ड करके अगर मैं ऐसे गा रहा हूँ, तो कई बार उसकी जो खासियत है वो ख़राब भी बन जाती है, है ना। जो आपने, जो उसकी खासियत थी, जो कंपोज़र ने या जो Original सिंगर ने गाया होगा, उसको बहुत ज़्यादा भी परिवर्तन नहीं करना, इतना ही, ऐसा ही परिवर्तन करो जो सोच उसकी उसने लगाई है कि नहीं। तो इस तरह से आप क्रिएट भी करते हो। अब इस गज़ल को गाना है तो अब जगजीत साहब ने जैसी गाई है तो आप कोशिश ज़्यादातर यही करोगे वैसी गाऊं, क्योंकि ऑडियंस को वैसी ही पसंद आएगी, क्योंकि किसी और की गा रहे हो। अगर आपको अपना नया एक्सपेरिमेंट करना है तो अपना ही कुछ गाना पड़ेगा, तभी लोग एक्सेप्ट कर पाएंगे। किसी और के गाने में अगर आप अपना एक्सपेरिमेंट ज़्यादा घुसाओगे तो बहुत कम लोग ऐसे होंगे जो उसको एक्सेप्ट कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि वो गाना वो सुनने के आदी हैं सीधा सीधा। अब उसमें आप वो नहीं कर सकते। अगर ऐसा गाना है तो अपनी गज़ल अलग बनाओ, नहीं बनाओ, है ना। परिवर्तन किया जाता है, लेकिन ख्याल रखा जाता है कि वो चाल कैसी जा रही है। जैसे होठों से होठों से होठों से छू लो तुम। अब यही स्टाइल जा रहा था तो मैंने उसी स्टाइल की वेरिएशन की है ना। वेरिएशंस में मैंने ताने वाने नहीं मार दी। अब जहाँ तान की गुंज, जैसे गुलाम अली साहब की अगर गज़लें गाएंगे जिसमें कि तान का प्रयोग है पूरा, तो वहाँ मैं ताने भी मारूंगा, है ना, तो उसका भी ख्याल रखना होता है। लेकिन मूल जो आ, मेरी बात थी, जो मेरे ख्याल से मैंने क्लियर करी होगी, और वो पिछले दो वीडियोस में भी मैं क्लियर कर ही चुका हूँ कि खुद सा बनने की कोशिश के लिए आप कुछ न कुछ प्रयास अपने करते रहिए, और उसका मेन जो मुख्य प्रयास है वो होता है सीखना। आपको सीखना पड़ेगा उसके लिए, शास्त्रीय संगीत खास करके, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये टॉपिक क्लियर था। आ, और भी हम टॉपिक लाते रहेंगे, वीडियोस को देखते रहें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, Master Nishad प्रोडक्शंस पर जाएं, हमारे जो हमने गीत बनाए हैं उनको देखें, उन्हें तैयार करें। ऑनलाइन क्लास जुड़ने के लिए तो डिटेल्स आपकी स्क्रीन पे आ ही रही हैं ऑलरेडी, अगर आप जुड़ना चाहें तो, ठीक है। शुक्रिया।